पिछले दो चैप्टर्स में हमने जाति व्यवस्था के बारे में समझा था। जाति की जब बात करते हैं तो वर्ग की बात साथ में आती है। वर्ग जो है वो वेस्टर्न समाजों में, पश्चिमी समाजों में सामाजिक स्तरीकरण का एक स्वरूप रहा है, किंतु भारत में भी अंग्रेजी राज के आगमन के बाद में वर्ग के आधार पर स्तरीकरण की प्रक्रिया शुरू हुई और वो आज़ादी के बाद में तेज हो गई। पिछले तीन दशक के ग्लोबलाइजेशन के पीरियड में ये प्रक्रिया और तेज हुई है। जाति जैसे जैसे कमज़ोर हो रही है वैसे वैसे वर्ग के आधार पर स्तरीकरण है वो बढ़ रहा है। वर्ग क्या है इसको अगर समझने का प्रयास करें तो जहाँ जो सोशल स्टेटस होती है, सामाजिक परिस्थिति, वो सामाजिक सम्मान और प्रतिष्ठा से संबंधित होती है। वहीं वर्ग जो है वो व्यक्तियों के आर्थिक वर्गीकरण का आधार है। व्यापक अर्थों में वर्ग का निर्धारण व्यक्तियों की कृषि या उद्योग जैसे विभिन्न क्षेत्रों और दस्तकारी तकनीकी और नौकरी या जो अन्य व्यवसाय है उनको में उनकी जो आर्थिक स्थिति है उसके आधार पर वर्ग का निर्धारण होता है। मार्क्सवादी दृष्टिकोण के अनुसार व्यक्तियों को उत्पादन की प्रक्रिया में उनकी स्थिति के आधार पर रख सकते हैं। मार्क्स ने उद्योग के मालिकों को बुर्जुआ या धनी या पूंजीवादी का नाम दिया और मजदूरों को सर्वहारा या निर्धन कहा। वर्ग को समाज का एक आर्थिक पहलू माना जाता है। जाति जिस प्रकार सामाजिक पहलू है उस प्रकार से वर्ग आर्थिक पहलू है। हालाँकि जाति एक ऐसा सामाजिक पहलू है जो आर्थिक गतिविधियों का भी निर्धारित करता है, तो दूसरी तरफ़ वर्ग एक ऐसा आर्थिक पहलू है जो सामाजिक जो व्यवहार है उनको भी निर्धारित करती है, करता है, क्योंकि आर्थिक और सामाजिक क्रियाएँ हैं वो म्यूचुअली इंटर रिलेटेड है। समाज है वो एक तरह से सुपर स्ट्रक्चर है और जो अर्थव्यवस्था है वो एक सब स्ट्रक्चर है और इनमें आपस में म्यूचुअल रिलेशन है। वर्ग सामाजिक और राजनीतिक आयामों से भिन्न होता है। मैक्स वेबर आर्थिक व्यवस्था या आर्थिक स्तरीकरण को उस बाजारी स्थिति का परिणाम मानता है जिसमें व्यक्तियों के बीच अधिक से अधिक मुनाफा कमाने के लिए होड़ होती है। तो मोटे तौर पे हम अगर देखें तो वर्ग जो है वो आर्थिक आधार पे व्यक्तियों के समूह का निर्माण है, तो उसको हम वर्ग कहेंगे। वर्ग जाति से इस रूप में अलग होता है कि वर्ग एक खुला स्तरीकरण होता है जिसमें एक वर्ग से दूसरे वर्ग में व्यक्ति जा सकता है, जबकि जाति में इस तरह से एक वर्ग से दूसरे वर्ग में जाना है वो संभव नहीं होता है। अब के जो जितने भी समाज है उसमें जाति है वो उसकी बजाय वर्ग की जो स्थिति है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गई है। और ये जो जिस तरह से प्रजातांत्रिक व्यवस्था है ये एक वेस्टर्न मॉडल है और इसके साथ साथ में जो पूंजीवादी आर्थिक व्यवस्था है वो भी वेस्टर्न मॉडल है। तो ये दो जिस जिस अनुपात में बढ़ते गए उसी अनुपात में दुनिया भर में वर्ग है वो सामाजिक परिस्थिति के निर्धारक के रूप में और सामाजिक स्तरीकरण की एक मानक प्रक्रिया के रूप में आगे बढ़ता आया है। और इसका जो सबसे अच्छा पक्ष है वो ये है कि ये एक खुला स्तरीकरण है जिसमें बहुत आसानी से सामाजिक गतिशीलता संभव है।
तो ये मुख्यतया वर्ग का आधार है। भारतीय समाज में जो जाति है उसको जब हम समझते हैं तो उसको परिस्थिति के संदर्भ में, स्टेटस के संबंध संदर्भ में समझते हैं। और वर्ग है वो जाति के मुकाबले ज़्यादा व्यापक है क्योंकि एक ही वर्ग में बहुत सारी जातियाँ समाहित हो जाती है। तो अगर हम भारतीय समाज के संदर्भ में थोड़ा देखें तो जाति की जो श्रेणीबद्धता है वो शुद्धता और अशुद्धता के आधार पे होती है, जबकि वर्ग की जो श्रेणीबद्धता है उसमें शुद्धता अशुद्धता का कोई आधार नहीं है। इसी तरीके से जाति में जन्म के आधार पे ही उसकी धार्मिक स्थिति का निर्धारण हो जाता है, उसकी सामाजिक स्थिति का निर्धारण हो जाता है, जबकि वर्ग है उसमें ऐसा नहीं है। उसमें व्यक्ति है वो एक वर्ण, वर्ग से दूसरे वर्ग में बड़ी आसानी से जा सकता है, जो मूवमेंट है वो आसानी से कर सकता है। ये जो है वो मुख्य अंतर है जाति और वर्ग में। और इसके अलावा भी हम अगर बात करें तो वर्ग है वो राजनीतिक दृष्टि से भी देखें तो एक ज़्यादा मतलब एक चेतन इकाई है, एक ज़्यादा वोकल इकाई है बजाय जाति के आज के संदर्भ में। और वर्ग की जो पहचान है वो जाति की पहचान से ज़्यादा अधिक व्यापक है। साथ ही साथ में जब वर्गगत पहचान बनती है तो वो जाति और क्षेत्र संबंधी पहचानें हैं, उन पहचानों को कमज़ोर भी करती है और वर्गगत पहचान के द्वारा आदमी अधिक ज़्यादा मजबूती से बार्गेनिंग कर सकता है। जैसे हम अगर श्रमिक वर्ग की बात करें या कृषक वर्ग की बात करें तो वर्ग के रूप में वो उनकी बार्गेनिंग कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है। जाति के रूप में वो देखते हैं या क्षेत्र के रूप में देखते हैं, जैसे पंजाब के किसान, हरियाणा के किसान, राजस्थान के किसान, तो उनकी बार्गेनिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी। जबकि वो एक किसान के रूप में अपनी आइडेंटिटी रखेंगे, उसको वर्ग और जाति आइडेंटिटी से अलग कर देते हैं तो उनकी बार्गेनिंग कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है। तो ये एक बेसिक डिफरेंस जो है वो जाति और वर्ग की अवधारणा में है।